,明וש inform okay usually we are going discuss about dna repair आज हम पकाड़ेंगे ड्न AI repair होता क्या है और ड्न AI repair कैसे होता है सबसे पहले चीज là dna repair होता क्या है dna repair एक process होता है जिसकी मज़नस्टे क्या होता है अन्ек़ होता है჉स करता है various enzymes जिससे वो क्या कर सकये जो changes を DNA को उनको repair कर सके और DNA को original form में ला सके, यह होता है DNA repair की definition, अब जो changes आते हैं, वो DNA किस वज़े से आते हैं, वो आते हैं, mutation की वज़े, mutation is responsible for the changes in DNA, अब अगली चीज़ गई है, जब DNA को हमें repair करना होगा, तो DNA में कई सारी chemical reactions होंगी, यही point दिया गया है, DNA undergo lot of chemical reaction, अब क्या होता है, DNA को हम repair कर सकत हैं, कई सारे mechanisms से, जैसे कि पहला हमारा process होता है, mechanism process कैसे हम उसको repair कर सकते हैं, पहला process होता है, वो होता है direct DNA repair, दूसरा होता है accession repair, तीसा होता है mismatch repair, चोथा होता है recombination repair, पांच होता है SOS response, अब इनके बारे में study करेंगे, कि इन में होता क्या है, अब हम study करेंगे direct DNA repair क्या बारे है डारेक्ट डियाने रिपेयर क्या होता है एक मैथड होता है जिससे कि हम डेमेज डियाने को रिपेयर कर सकते हैं अब मैं आपको इनकी स्टेप के बारे में बतांगा कि यह के प्रोसेस होता कैसे सबसे पहले क्या होता है हमारे पास नॉर्मल डियाने नॉर्मल डियान DNA रिपेर एंजयम होता है वो क्या करता है थाइमीन डायमर को रिमूब पर देता है यहां से वो थाइमीन डायमर को रिमूब कर देगा किसमें से DNA में से फिर उसके बाद में क्या होता है फोटो रिएक्टिवेशन होता है फोटो रिएक्टिवेशन में क्या होता है एलेक्ट् अब मैं आपको डाइग्रामेटिकली स्टेप बाइज रहा हूं जैसे मारे पास कोई भी एक नॉर्मल डियेने उसके बाद में क्या होता है यह उस पर यूवी लाइट पड़ती है तो डियेने के पास में थैमीन डाइमर हो जाते हैं फिर क्या होता है फोटो लाइस एक्ट कर और यह उसके बाद में क्या होगा बाद में नॉर्मल फॉर्म में आ जाएगा विडियो में कि हम कैसे होता है इसमें डाइक डियेने रिपेर में अब मैं आपको बताऊँगा आगे वाली वीडियो में कि हम कैसे एक्सिजन से DNA को रिपेर कर सकते हैं एक्सिजन DNA रिपेर दो तरह से होता है एक होता बेस एक्सिजन रिपेर एक होता निक्लिटाई एक्सिजन रिपेर अब मैं यह टेक्निक आपको अगली वीडियो में बताऊँगा कि इसमें होता क्या है और कैसे यह टेक्निक प्रोसेस होती है